हेलो एवरीवन वेलकम बेक टो एरेट्यूब चैनल कुवित आर्टी तो हारो का सीजन चल रहा है और जन्माष्ट में आने वाली है और जन्माष्ट में हम अलग अलग तरीकों की कतलियां बनाते हैं और बहुत सारी चीज़ें भी बनाते हैं तो इसलिए आज मैं आपको बना बनाना सिखाऊंगी गोले की कतली बहुत ही टेस्टी होती है और स्वयम कृष्णी जी को भी बहुत ही पसंद होती है तो इसलिए मैंने सुचा कि आप लोगों के लिए मैं आज बनाओं गोले की कतली तो चलिए देखते हैं यह गोले की कतली हम कैसे बनाएंगे कि जो हम गोले की बना रहे हैं वो अबिसली बनेगी गोले से ही तो यह पर मैंने जो सूखा वाला गोला होता है वो ले लिए थे तो सूखे वाले मैंने गोले लिए थे medium size के और उसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था ये देखिए कुछ ऐसा हो चुका है और अगर मैं इसको मेजरिंग कप से बताऊं तो ये मेरे पास आए हैं तू मेजरिंग कप से टू कप ये गोले मेरे पास ग्रेट हो के आए हैं तो अब ही हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ तो अब मैंने यहां पे ले लिए है एक कढ़ाई जिसको मैं हीट करी हूँ और अब यह हीट हो भी चुकी है तो आज मैंने धीमी कर दी है और अब मैं इसमें डाल दूंगी यह जो हमने गोला ग्रेट किया था वो और इसको जादा नहीं बस दो मनिट के लिए हमको ऐसे भून कि देखिए आप लोग तो गैस अब बनाएंगे हम इसकी चाशनी क्यूंकि कतली है तो मीठी ही होगी तो चाशनी मनाएंगे और इसमें डाल देंगे हम यह मैंने अभी एक कप चीनी डाली है मेजरिंग कप से और मैं इसमें अब आधा कप और डालूंगी अगर आपको और म कप मेजरिंग कप से और पानी भी डाल कर देंगे और इसको हम चलाएंगे यह देखिए आप लोग तो गैस यह देखिए बस कुछी मिनट बाद मेरी जो चीनी थी वो मेल्ट होने लगी है तो मीडियम फ्लेम पर ही मैंने मेल्ट किया है और जब तक यह मेल्ट हो रही है और जादा तब तक हम अपनी जिसमें कतली जमाएंगे वो तयार कर लेते हैं तो यहां पर मैंने कुछ इस तरीके की थाली ले लिए यह देखिए आप लो अगर आपके पास जो बर्फी ट्रे आती है वो है तो आप भी ले सक कर देंगे ग्रीस करने से क्या होता है जब हम कतली को निकालते हैं काटके तो वह अराम से हमारी बिलकुल एकदम अच्छी सी कतली निकल के आती है तो इसलिए जब भी आप कोई बर्फी या कतली बनाएं तो जिसमें बनाएं उस चीज को सबसे पहले ग्रीस कर लीजे एसे तो यह देखिए यह हो चकी है घी से ग्रीस अगर आप चाहें तो ओल से भी कर सकते हैं फिलाल मैंने या पर तो देशी घी से ग्रीस करी है तो गाइज यह देखिए कुछ तो तीन मिनट हुए है और जो मेल्ट हो चुकी है हमारी चीनी अच्छे से बटी अभी रेडी नहीं हुई है इसी तिये मैं अभी इसे और पकाऊंगी और इसको एक तार की चाशनी बनाऊंगी तो करीब पांच मिनट बाद हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है और इसमें तार भी बनने लगा है मैं आपको दिखा देती हूं थोड़ी ची चाशनी अपनी फिंगर्स पर लीजिए और ऐसे अपने थम के बीच में करके देखिए तार बन रहा है इसमें इसका मतलब हमारी पर लुअ हमारी गरी हो चुकी है तो अब इसमें आड कर देंगे जो भोला हमने बूना था वो और अब हमें बेखिए हैंगे जल्दी जल्दी चलाना है हमें अंडिखिए रोफलेम होनी चाहिए आपकीontoar कि अब हम्में अब आपको बीखिए एस बोल्डिक्तुम तब तक पकाएंगे जब तक यहां पर करें जब तक राउन-डाउं गरें राउन गरें इसमिक्सचर को तो तो इस गोल गोल ना बनने लगे तो यहां पर करीब मुझे बस तीन ही मिनिट हुए है और अब मैं आपको दिखा देती हूं थोड़ा सा मिक्सचर लेकर कि यह गोल गोल बनने लगी है यह देखिए तो अब मैं इसे उतार लेती हूं गैस के उपर से तो अब जब ग्रीस करी थी इसमें अपना जो जो डाल दे मुझे के सब्सक्राइब करें दू कि गुमाने बफ्सक्राइब करें रादंगी रादंगे तो अब Carson CAD यह भाल अ लाँ जब उसे कट करें तो अच्छे से निकल के आए तो गाइस यह हो चुकिए रेडी अब मैं इसे करीब 15 मिनिट के लिए पंखे के नीचे चोड़ दूंगी फ्रिजमे रखने की कोई ज़रत नहीं है यह बहुत ही जंदी जाने लगती है तो 15 मिनिट इसके लिए सफिशियंट है यह अच्छे से जम जाएगी तो 15 मिनिट हो चुके हैं और हमारी कटली भी रडी हो चुकी है तो अब मैं इसे कट करूंगी तो कट करने के लिए एक हम शार्प नाइफ लेंगे और उससे कट करेंगे तो ऐसे हम इसको नाइस को पुश करते हुए कट करेंगे वाव आपको काटने से ही पता जल रहा हुगा कितनी बढ़िया बनी है तो लीजिए हमारी गॉले की कटली रेडी है और मैंने इसे आमन से जैकुरेट भी कर दिया आप जैसे चाहें वैसे डैकुरेट कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही अच्छा स्वाध होता है इसका और जनमास्टी मी में यह बहुत ही बढ़िया लेगी तो इसी लिए मैंने आप लोगों को आज बनाना सिखाया है आप लोग पक्का अपने घर पे जबूर राय करिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक ज़रूर कर दीजेगा और कमेंट बोक्स जरूर उताएगा आप लोगों की कतली कैसी बनी और सब्सक्राइब कर दीजेगा मेरे चानल को विर आयती को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मैं भूलिएगा क्योंकि उसी से मेरी आने वाली वीडियो को निटिफिकेशन आपके पस आएंगे औ और बहुत सारी वीडियो लाती रहूं लिए आप लोगों के लिए तो मिली हो अपने अगले वीडियो के सब तब तक के लिए टाटा बायबै थैंक्स पर वाचिंग